हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A34 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को कैसे बढ़ा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को ना तीन तरीकों से बढ़ा सकते हैं। पहला तरीका ये होता है आप अपने फ़ोन में किसी भी मेमोरी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि प्ले स्टोर में काफ़ी सारे clouds app, storage app available होते हैं। और तीसरा तरी, तीसरा तरीका ये होता है कि आप अपने फ़ोन से अगर फालतू का डेटा हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप तीसरे तरीके के जरिए आप अपने फ़ोन का storage कैसे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में है ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स आपको मिलेंगे जिसके अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलेगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को आपको बंद कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। अब देखिए गैलरी में आपको ना सबसे ऊपर ये राइट साइड के टॉप पर प्रोफाइल पिक्चर मिलती है, इसे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा। इस पेज में देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी ये बैकअप सेटिंग चालू रहती है ना तो इसके ठीक नीचे आपको यहाँ पे ना ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी में से भी आपको बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गया आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको है ना अपने मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग बंद करनी है। इसके लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको ये अकाउंट एंड बैकअप पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये backup data, restore data, backup data, ये सभी डेटा सेटिंग आपको बंद करके रखनी है, ठीक है। देखिए दोस्तों, बैकअप सेटिंग मैं इसलिए बंद करवा रहा हूँ मोबाइल की, मोबाइल फोन की और ऐप्स की, क्योंकि अगर ये सेटिंग चालू रहेगी तो इससे आपके फोन का storage जल्दी जल्दी फुल हो जाता है, ठीक है ना। तो अगर आप ये बैकअप सेटिंग बंद रखेंगे तो इससे आपके फोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके फोन में जितने भी ऐप्स है सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को उंगली से आप दबा के रखेंगे तो ये छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें देखिए कोने में जो सर्कल के अंदर आई बटन है इसे टैप करना है, आपका ये ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे storage का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर डेटा का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको डिलीट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपका ये डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट करना है, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपके देखिए मोबाइल फोन में काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जो कि फालतू के होंगे, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं ना, तो उन ऐप्स को अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। देखिए फ़ोन के फालतू के ऐप्स मैं अनइंस्टॉल करने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को जब इंस्टॉल करते हैं तो वो ऐप आपका फ़ोन का storage कवर करता है, क्योंकि वो ऐप जो है किसी न किसी एमबी का होता है, दस बीस पचास, ठीक है। तो इसलिए फालतू के ऐप्स फ़ोन से अनइंस्टॉल करेंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। अगला प्रोसेस ये करना है, फ़ोन की गैलरी ओपन करनी है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको परमानेंट डिलीट करनी है, जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि फ़ोन का आपको रीसेट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पर टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का storage बढ़ जाएगा। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है।